ऋग्वेद षष्ठम मंडल, सूक्त इकतालीस से सूक्त पचास। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. इन Audio Book को बनाने में अगर आप अपना योगदान देना चाहते हैं तो मेंबरशिप लेके या दिए गए क्यूआर कोड का प्रयोग करके आप ऐसा कर सकते हैं। आपका छोटे से छोटा योगदान भी हमें प्रोत्साहित करता है। अन्यथा शेयर, लाइक या सब्सक्राइब करके तो आप ऐसा कर ही सकते हैं। सूक्त इकतालीस। देवता इंद्र। हे इंद्र, तुम क्रोध रहित होकर इस यज्ञ में आओ। तुम्हारे निमित्त ही पवित्र सोमलता को निचोड़ा गया है। गायें जिस प्रकार गौशाला में प्रवेश करती हैं, उसी प्रकार सोमरस कलश में रखा है। हे यज्ञ पात्रों में श्रेष्ठ इंद्र, तुम यहाँ आओ। हे इंद्र, तुम अपनी सुनिर्मित एवं लंबी जीभ के द्वारा जिस तरह अब तक सोमरस पीते रहे हो, उसी प्रकार आज भी पियो। सोमरस लेकर अधर्व्यु तुम्हारे सामने खड़ा है। हे इंद्र, शत्रुओं की गाय को जीतने का इच्छुक तुम्हारा वज्र शत्रुओं का नाश करे। यह तरल, अभिलाषा पूरक एवं विविध रूपों वाला सोमरस मनोवांछित फल देने वाला है। इंद्र के लिए तैयार किया गया है। हे हरि नामक घोड़ों के स्वामी, सबके अधिपति एवं दृढ़ इंद्र, तुम उस सोमरस को पियो जिसके ऊपर तुम्हारा अधिकार है एवं जो तुम्हारा भोजन है। हे इंद्र, निचोड़ा हुआ सोमरस बिना निचोड़ी हुई सोमलता से उत्तम है। हे विचारशील इंद्र, सोमरस तुम्हारे लिए प्रसन्न करने वाला है। हे शत्रु विजय इंद्र, तुम यज्ञ के साधन रूप सोम के समीप जाओ तथा उसे पीकर अपनी शक्तियों को पूर्ण करो। हे इंद्र, हम तुम्हें बुलाते हैं, तुम हमारे सामने आओ। हमारा यह सोमरस तुम्हारे लिए उत्तम हो और तुम्हारी शरीर वृद्धि के लिए पर्याप्त है। शतक्रतु इंद्र, तुम यह निचोड़ा हुआ सोमरस पीकर प्रसन्न बनो एवं युद्धों में सभी ओर से हमारी रक्षा करो। सूक्त बयालीस। देवता इंद्र।
हे अधर्व्युगण, पीने के इच्छुक सब कुछ जानने वाले, अधिक गतिशील, यज्ञों में उपस्थित रहने वाले, सबसे आगे चलने वाले एवं युद्ध के नेता इंद्र को सोमरस दो। हे अधर्व्युगण, तुम सोमरस लेकर अति अधिक सोम पीने वाले इंद्र के पास जाओ। तुम निचोड़े हुए सोम से भरे पात्र को लेकर शत्रुंजयी इंद्र के पास जाओ। हे अधर्व्युगण, निचोड़े हुए एवं दीप्तिशाली सोमरस के साथ तुम इंद्र के सामने जाओ। मेधावी इंद्र तुम्हारी सभी इच्छाएँ जानते हैं एवं शत्रुओं का नाश करते हुए अभिलाषाएँ पूरी करते हैं। हे अधर्व्युगण, एकमात्र इंद्र को ही निचोड़े हुए सोमरस को हव्य के रूप में दे दो। इंद्र सभी जीतने योग्य एवं उत्साह भरे शत्रुओं के द्वेष से हमारी रक्षा करें। सूक्त तैतालीस। देवता इंद्र। हे इंद्र, जिस सोमरस को पीने से उत्पन्न मद के कारण तुम्हारे राजा दिवोदास के कल्याण के लिए शंबर असुर को मारा गया था, वही सोमरस तुम्हारे लिए निचोड़ा गया है। तुम इसे पियो। हे इंद्र, सोमलता का मददायक रस प्रातः, मध्यान्ह एवं संध्या के यज्ञों में निचोड़ा जाता है। तुम उसे पीते हो, वही सोमरस तुम्हारे लिए निचोड़ा गया है। तुम इसे भी पियो। हे इंद्र, जिस सोमरस के मद में तुमने पर्वत के घेरे में दृढ़तापूर्वक बंद गायों को छुड़ाया था, वही सोमरस तुम्हारे लिए निचोड़ा गया है। इसे तुम पियो। हे इंद्र, जिस सोमरस रूप अन्न के कारण प्रसन्न होकर तुम अतिशय बल धारण करते हो, वही सोमरस तुम्हारे लिए निचोड़ा गया है। इसे तुम पियो। सूक्त चवालीस। देवता इंद्र। हे धन के स्वामी एवं स्वधारूप सोम के रक्षक इंद्र, जो सोमरस धन से अत्यंत युक्त एवं दीप्त यशों के कारण परम तेजस्वी है, वह सोमरस निचुड़ने पर तुम्हें प्रसन्नता दे। हे अतिशय सुखदाता एवं स्वधारूप सोमरस के रक्षक इंद्र, जो सोम तुम्हें परम सुखकारक एवं स्तोताओं को धन देने वाला है, वही सोमरस निचुड़ने पर तुम्हें प्रसन्नता दे।
हे सोमरूप अन्न के रक्षक इंद्र, तुम जिस सोमरस को पीकर परम बलवान बनते हो एवं अपने रक्षक मरुतों के साथ मिलकर शत्रुओं का नाश करते हो, वही सोमरस निचुड़ने पर तुम्हें प्रसन्नता प्रदान करे। हे यजमानों, हम तुम्हारे कल्याण के निमित्त भक्तों पर अनुग्रह करने वाले शक्ति के स्वामी, सभी शत्रुओं को हराने वाले, यज्ञ कर्म के नेता, अतिशयदाता एवं सबको देखने वाले इंद्र की स्तुति करते हैं। इंद्र संबंधी स्तुतियों द्वारा इंद्र का शत्रुधन हरता बल बढ़ता है। दिव्य धरती आकाश उसी बल की सेवा करते हैं। हे स्तोताओं, इंद्र के लिए अपने स्तोत्र को महता बढ़ाओ। इंद्र सर्वकार्य कुशल व्यक्ति के समान सदा तुम्हारी रक्षा करते हैं। इंद्र यज्ञ कर्म में कुशल यजमान को जानते हैं। मित्र एवं अत्यंत ताजा सोमरस पीने वाले इंद्र स्तोताओं के लिए श्रेष्ठ धन देते हैं। हव्य रूप अन्न से युक्त एवं धरती को कंपित करने वाले, मरुतों के साथ रहने वाले इंद्र स्तोताओं की रक्षा की अभिलाषा से आते हैं एवं उनकी रक्षा करते हैं। यज्ञ के मार्ग में सबको देखने वाला सोमरस पिया गया है। इंद्र का मन अपनी ओर खींचने के लिए सोम ऋत्विजों द्वारा तैयार किया गया है। इंद्र शत्रु पराभवकारी एवं महान शरीर धारण करते हुए हमारी स्तुतियों से प्रसन्न होकर आविर्भूत हों। हे इंद्र, हमें अत्यंत दीप्तिशाली बल दो। हम स्तोता लोगों के बहुत से शत्रुओं को हमसे दूर करो। अपनी श्रेष्ठ बुद्धियों द्वारा हमें उत्तम धन दो एवं धन का भोग करने के लिए हमारी रक्षा करो। हे धन स्वामी इंद्र, हम तुम्हारे लिए ही हैं। हे हरि नामक घोड़ों के स्वामी इंद्र, हम हव्यदाताओं के प्रतिकूल नहीं होना चाहिए। तुम्हारे अतिरिक्त मनुष्यों में हमारा कोई भी बंधु नहीं है। हे प्रिय इंद्र, इसलिए प्राचीन लोगों ने तुम्हें धन का प्रेरक कहा है। हे अभिलाषा पूरक इंद्र, हमें हानिकारक राक्षसों को मत सौंपना। तुझ धन स्वामी की मित्रता पाकर हम दुखी न हो। शत्रु तक तुम्हारी रस्सियाँ फैली हुई हैं। तुम सोम न निचोड़ने वालों को मारो एवं हव्य न देने वालों को समाप्त करो। गरजते हुए पर्जन्य जिस प्रकार मेघों को जन्म देते हैं, उसी प्रकार इंद्र होताओं को देने के लिए घोड़े एवं गौहितकारी धन उत्पन्न करते हैं।
तुम प्राचीन काल से स्तोताओं के रक्षक हो। धनी लोग दानहीन बनकर हमें कष्ट ना दें। हे वीर अधर्व्युगण, महान इंद्र को सोमरस भेंट दो। वे सोम के राजा हैं। ये स्तुतिकर्ता ऋषियों की प्राचीन एवं नवीन स्तुतियों से वृद्धि को प्राप्त हों। विद्वान एवं अद्वितीय इंद्र ने इस सोमरस के मद में अनेक विरोधी शत्रुओं को मार डाला है। हे अधर्व्युगण, इसी शोभन हनु वाले एवं वीर इंद्र को वह माधुर्य युक्त सोमरस पीने को दो। इंद्र इस निचोड़े हुए सोमरस को पिए एवं प्रसन्न होकर वज्र द्वारा वृत्र को मारे। सबको घर देने वाले स्तोताओं के यज्ञ कर्म के रक्षक एवं यजमानों के पालक इंद्र दूर देश से भी हमारे यज्ञ में आवे। सोमरस इंद्र का प्रिय, अनुकूल एवं पीने योग्य है। इस अमृत रूप सोमरस को पीकर इंद्र प्रसन्न हो। हमारे ऊपर कृपा करके हमारे शत्रुओं एवं पापों को दूर भगाए। हे धन स्वामी इंद्र, इस सोमरस को पीकर तुम प्रसन्न बनो एवं हमारे निकटवर्ती एवं दूरवर्ती शत्रुओं को नष्ट करो। जो शत्रु सैनिक हमारे सामने आकर बार बार हथियार डाल देते हैं, उन्हें हमसे दूर करके नष्ट करो। हे धन स्वामी इंद्र, इन सभी संग्रामों में हमें महान धन की प्राप्ति सरल बनाओ। तुम हम स्तोताओं को जल, पुत्र, पौत्र की जय के निमित्त समृद्ध बनाओ एवं शत्रुनाश की शक्ति दो। हे इंद्र, तुम्हारे अभिलाषा पूरक अपने आप रथ में जुड़ने वाले, अभिलाषा पूरक रथ को ढोने वाले, ढीली लगामों वाले, नित्य गतिशील, हमारे सामने आने वाले, सदा युवा, वज्र ढोने वाले एवं भली प्रकार रथ में जुड़े हुए घोड़े, मद से युक्त सोम को पीने के लिए तुम्हें यहां लावे। हे अभिलाषा पूरक इंद्र, तुम्हारे जल बरसाने वाले युवा घोड़े पानी फैलाने वाली सागर तरंगों के समान प्रसन्न होकर तुम्हारे रथ में जुड़े गए हैं। हे कामवर्षी एवं युवा इंद्र, अथर्वगण तुम्हें पत्थरों की सहायता से निचोड़ा गया सोमरस भेंट करते हैं। हे इंद्र, तुम हव्यों द्वारा स्वर्ग को तृप्त करने वाले, धरती के अभिलाषा पूरक, वर्षा द्वारा नदियों को भरने वाले एवं स्थावर जगम सकल विश्व के काम पूरक हो।
हे अभिलाषा पूरक एवं वर्षाकारक इंद्र, तुम्हारे लिए ही मधुर सोमरस तैयार किया गया है। दीप्तिशाली सोम ने अपने मित्र इंद्र के साथ जन्म लेकर पणी को बलपूर्वक रोक दिया था। इसी सोमरस ने गौरूप धन को पर्वतों में छिपाकर रखने वाले अकल्याणकारी पणियों की माया एवं आयुध व्यर्थ किए थे। इसी सोमरस ने उषाओं के शोभन पालक सूर्य को सुशोभित किया था एवं सूर्यमंडल के बीच में ज्योति की स्थापना की थी। तीनों सवनों में तीन प्रकार से वर्तमान इसी सोमरस ने तेजस्वी तीनों लोकों के बीच छिपे हुए अमृत को पाया था। इसी सोमरस ने धरती आकाश को अपने स्थान पर स्थित किया था। इसी ने सात किरणों वाला रथ तैयार किया था। इस सोम ने ही गायों के मध्य अपने आप निर्मित होने वाले एवं अनेक धाराओं वाले दूध को धारण किया था। सूक्त 45। देवता इंद्र व बृहस्पति। जो इंद्र अपनी उत्तम नीति द्वारा तुर्वश एवं यदु नामक राजाओं को दूर से लाए, वे युवा इंद्र हमारे मित्र हों। इंद्र स्तुति न करने वालों को भी अन्न देते हैं एवं धीमी चाल वाले घोड़ों पर चढ़कर शत्रुओं के छिपे धन को जीतते हैं। इंद्र की उत्तम नीतियां महान एवं स्तुतियां अनेक हैं। इंद्र के रक्षा साधन कभी समाप्त नहीं होते। हे मित्र रूप स्तोताओं, मंत्रों द्वारा बुलाने योग्य इंद्र की पूजा एवं स्तुति करो। वे हमें उत्तम बुद्धि देते हैं। हे वृत्रनाशक इंद्र, तुम एक या दो स्तोताओं के रक्षक हो। हमारे जैसे लोगों की तुम ही रक्षा करते हो। हे इंद्र, द्वेष करने वालों को हमसे दूर करो एवं हम स्तोताओं को समृद्ध बनाओ। मनुष्य शोभन पुत्र देने वाले इंद्र की स्तुति करते हैं। मैं गाय के समान अभिलाषा रूप दूध दुहने के लिए इंद्र को स्तुतियों द्वारा बुलाता हूं। इंद्र महान स्तुतियां स्वीकार करने वाले एवं मित्र हैं। ऋषि लोगों ने कहा था कि शत्रु सेना को हराने वाले वीर इंद्र के दोनों हाथों में सभी प्रकार की संपत्तियां हैं। हे वज्रधारी एवं यज्ञ के स्वामी इंद्र, तुम शत्रुओं के दृढ़ नगरों को भग्न करो। न झुकने वाला इंद्र, तुम शत्रुओं की माया को समाप्त करो।
हे सत्य स्वभाव सोम पीने वाले एवं धनों के स्वामी इंद्र, हम अन्न की अभिलाषा से तुम्हें बुलाया करते हैं। हे इंद्र, तुम प्राचीन काल में पुकारने योग्य हो एवं वर्तमान काल में शत्रुओं के छिपे हुए धन को पाने के लिए बुलाए जाते हो। हम तुम्हें बुलाते हैं, तुम हमारी पुकार सुनो। हे इंद्र, हमारी स्तुतियाँ सुनकर तुम प्रसन्न होते हो। तुम्हारी कृपा से हम अपने घोड़ों द्वारा शत्रुओं के घोड़ों, उत्तम अन्नों एवं छिपे हुए धन को जीतने योग्य बनते हैं। हे वीर, स्तुति योग्य एवं महान इंद्र, तुम शत्रुओं के छिपे हुए धन के निमित्त होने वाले युद्ध में शत्रुओं को जीतने वाले हो। हे शत्रुनाशक इंद्र, तुम अपनी अतिशय तीव्र गति से हमारे रथ को शत्रु विजय के निमित्त आगे बढ़ाओ। हे रथ स्वामियों में श्रेष्ठ एवं जयशील इंद्र, तुम हमारे शत्रु पराजयकारी रथ द्वारा शत्रुओं के छिपे धन को जीतते हो। उन्हीं एकमात्र इंद्र की स्तुति करो जो प्रजाओं के स्वामी, विशेष दृष्टा एवं वर्षा करने वाले के रूप में उत्पन्न हुए हैं। हे रक्षा द्वारा सुखदाता एवं सखा इंद्र, प्राचीन काल में तुम हम स्तोताओं के बंधु थे, तुम अब भी हमें सुखी करो। हे वज्रधारी इंद्र, तुम राक्षसों को मारने के हेतु वज्र धारण करते हो एवं विरोध करने पर असुर सेनाओं को हरा देते हो। मैं सबके आदि धन प्राप्त करने वाले सखा, स्तोताओं को प्रोत्साहित करने वाले एवं मंत्रों के द्वारा बुलाने योग्य इंद्र को बुलाता हूं। अतिशय स्तुति पात्र एवं अबाध गति वाले इंद्र ही धरती के सब धनों के एकमात्र स्वामी हैं। हे गोपालक इंद्र, तुम घोड़ियों के साथ आकर हमारी अभिलाषा अन्न, घोड़ों एवं गायों से भलीभांति पूरी करो। हे स्तोताओं, गाय को जैसे घास सुख देती है, उसी प्रकार सोमरस इंद्र को सुखी बनाता है। सोमरस निचोड़े जाने पर वह स्तोत्र बहुतों द्वारा बुलाए गए शत्रुनाशक एवं दानशील इंद्र के लिए सुखकर होता है। तुम लोग इंद्र को बुलाओ। निवास स्थान देने वाले इंद्र तब हमें अनेक गायों सहित अन्न देते हैं, जब वे हमारी स्तुतियाँ सुनते हैं। दस्यु वध करता इंद्र कुवित्स की अनगिनत गायों वाली गौशाला में गए। इंद्र ने अपनी बुद्धि से उन छिपी हुई गायों को प्रकट किया।
हे सैकड़ों प्रकार के यज्ञ करने वाले इंद्र, जिस प्रकार गाय बछड़ों के पास बारंबार आती हैं, उसी प्रकार हमारी स्तुतियाँ तुम्हारे समीप पहुँचे। हे इंद्र, तुम्हारी मित्रता नष्ट नहीं हो सकती। तुम गाय चाहने वालों को गाय देने वाले एवं घोड़ा चाहने वालों को घोड़ा देने वाले बनो। हे इंद्र, महान धन के उद्देश्य से दिए हुए सोमरस से तुम प्रसन्न बनो तथा अपने स्तोता को निंदक के अधिकार में मत दो। हे स्तुतियों द्वारा प्रशंसनीय इंद्र, प्रत्येक बार सोमरस निचुड़ जाने पर हमारी स्तुतियाँ उसी प्रकार तुम्हारे पास पहुँचती हैं, जिस प्रकार दुधारू गाय बछड़ों के पास जाती हैं। हे अनेक शत्रुओं के नाशक इंद्र, विविध स्तुतियों वाले यज्ञ में हम स्तोताओं की स्तुतियाँ हव्यानों द्वारा तुम्हें बलवान बनाएँ। हे इंद्र, हमारी परम उन्नतिकारक स्तुतियाँ तुम्हारे समीप पहुँचे। तुम हमें महान धन पाने के लिए प्रेरित करो। भृगु पणियों के बीच इतने ऊँचे स्थान पर बैठा था जितना ऊँचा गंगा का तट होता है। भृगु ने मुझ धन चाहने वाले को एक हज़ार गाय हवा के समान तेज गति से प्रदान की थी। हम स्तोता सदा उन्हीं श्रेष्ठ भृगु की स्तुति करते हैं। वे हमें हज़ार गाय देने वाले विद्वान एवं हज़ारों स्तुतियों के पात्र हैं। सूक्त छियालीस। देवता इंद्र। हे इंद्र, हम स्तोता अन्न प्राप्ति के कारण तुम्हें बुलाते हैं। अन्य लोग तुझ सज्जन पालक को घोड़ों वाले संग्राम में विजय पाने के लिए बुलाया करते हैं। हे विचित्र हाथ में वज्र धारण करने वाले वज्र के स्वामी, शत्रुनाशक एवं महान इंद्र, युद्ध में शत्रुओं को जीतने वाले को तुम जिस प्रकार बहुत सा अन्न देते हो, उसी प्रकार तुम हमारी स्तुतियों से प्रसन्न होकर हमें गाय व रथ खींचने में कुशल घोड़े दो। जो इंद्र प्रबल शत्रुओं को मारने वाले एवं सबको देखने वाले हैं, उन्हें हम बुलाते हैं। हे हजार शेपों अर्थात लिंगों वाले, बहुधन संपन्न एवं सज्जन पालक इंद्र, युद्धों में तुम हमें समृद्ध बनाओ। हे ऋचाओं के अनुकूल रूप वाले इंद्र, तुम शत्रु बाधक युद्ध में बैल के समान क्रोध में भरकर हमारे शत्रुओं को पीड़ित करो। धन निमित्तक महायुद्ध में तुम हमारे रक्षक बनो। हम संतान, जल एवं सूर्य दर्शन प्राप्त करें।
हे विचित्र हाथ में वज्र धारण करने वाले एवं सुंदर ठोड़ी वाले इंद्र, जिस अन्न के द्वारा तुम स्वर्ग एवं धरती का पोषण करते हो, हमें वही अधिक प्रशंसनीय, परम बलकारक एवं पुष्टिकारक अन्न दो। हे तेजस्वी, देवों में सर्वाधिक उग्र एवं शत्रुओं को हराने वाले इंद्र, हम अपनी रक्षा के निमित्त तुम्हें बुलाते हैं। हे निवास स्थान देने वाले इंद्र, तुम सब राक्षसों को दूर भगाओ एवं हमारे शत्रुओं को सरलता से हराने योग्य बना दो। हे इंद्र, मानव प्रजाओं में जो बल एवं धन है अथवा पांच वर्णों में जो अन्न है, वह सब महान शक्तियों के साथ हमें प्रदान करो। हे धन स्वामी इंद्र, तुम हमें त्रिक्षु, द्रह्यु एवं पुरु नामक राजाओं के समस्त बल दो। इस प्रकार हम युद्ध आरंभ होने पर शत्रु को जीत सकेंगे। हे इंद्र, हव्य रूप धन वाले लोगों द्वारा तथा हमारे लिए तीन धातुओं से बना हुआ तीन कष्टों से बचाने वाला, विनाश रहित एवं छाया करने वाला घर दो। शत्रुओं के आयुध हमसे दूर रहें। हे धन स्वामी एवं स्तुतियां सुनने वाले इंद्र, जिन शत्रुओं ने हमारी गायें छीनने की इच्छा से आक्रमण किया है अथवा जो बलपूर्वक हम पर प्रहार करते हैं, तुम उनसे हमारे एकमात्र रक्षक बनो। हे इंद्र, इस समय तुम हमारे वृद्धि कर्ता बनो। जब आकाश में पंखों वाले, तेज नोक वाले एवं चमकीले बाण गिरते हैं, उस समय जो हमारी रक्षा करता है, तुम उसकी रक्षा करो। जब युद्ध में शूर शत्रुओं को अपने शरीर का बल दिखाते हैं एवं शत्रु से उनके पूर्वजों के प्रिय स्थानों को छीनते हैं, उस समय तुम हमारी और हमारी संतानों की शरीर रक्षा के लिए आयुध रक्षक कवच चुपचाप दे देना। तुम हमारे शत्रुओं को भगा देना। हे इंद्र, महान धन के निमित्त संग्राम आरंभ होने पर हमारे घोड़ों को ऊंचे नीचे रास्तों पर इस प्रकार आगे बढ़ाना, जिस प्रकार कुटिल पथ पर मांस का इच्छुक बाज बढ़ता है। हे इंद्र, जब हमारे घोड़े भय के कारण जोर से हिनहिनाए, उस समय तुम भुजाओं द्वारा लगाम के सहारे पकड़े हुए हमारे घोड़ों को प्रेरित करो, जिससे वे गौ निमित्तिक संग्राम में नीचे बहने वाली सरिताओं में अथवा मांस के अभिलाषी बाज के समान आगे बढ़े।
सूक्त सैतालीस। देवता, सोम, पृथ्वी आदि। यह निचोड़ा हुआ सोमरस स्वादिष्ट, मधुर, तीव्र एवं रसवाला है। इसे पीने वाले इंद्र के सामने युद्धों में कोई ठहर नहीं सकता। यह सोमरस इस यज्ञ में बहुत मदकारक है। वृत्र हनन के समय इंद्र इसी से मदमत हुए थे। इसी ने शंबर की निन्यानवे नगरियों तथा सेनाओं का नाश किया था। यह सोमरस पीने पर मेरी वाणी को तेज करता है एवं मनचाही बुद्धि प्रदान करता है। इसी धीर सोमरस ने छह अवस्थाओं को बनाया था। कोई भी प्राणी इससे दूर नहीं रह सकता। इस सोमरस ने धरती का विस्तार और स्वर्ग की दृढ़ता की है। इसी ने औषधि, जल और गौ तीन उत्तम आधारों में रस धारण किया है। यही विस्तृत आकाश को धारण करता है। उज्जवल आकाश में रहने वाली उषाओं से पहले सोमरस ही विचित्र प्रकाश वाले सूर्य को प्रकाश से दीप्त करता था। यह जल बरसाने वाला सोम मरुतों से मिलकर महान बल के द्वारा मज़बूत खंभों के सहारे स्वर्ग को धारण करता है। हे शूर इंद्र, तुम कलश में रखा हुआ सोमरस पियो और धन निमित्तक युद्ध में शत्रुओं का नाश करो। हे धनपात्र इंद्र, दोपहर के यज्ञ में सोमरस से अपना पेट भरो एवं हमें धन दो। हे इंद्र, आगे चलने वाले मार्गदर्शक के समान हमको देखें। हमारे सामने उत्तम धन लाओ तथा हमें दुखों एवं शत्रुओं से पार करो। तुम उत्तम नेता बनकर हमें धन की ओर चलाओ। हे विद्वान इंद्र, हमें विस्तीर्ण स्वर्ग में ले जाओ। वह स्वर्ग प्रकाशपूर्ण एवं भयरहित है। हे शक्तिशाली इंद्र, हम तुम्हारी सुंदर एवं दृढ़ भुजाओं पर अपनी रक्षा के लिए भरोसा करते हैं। हे सैकड़ों संपत्तियों के स्वामी इंद्र, वहन करने में कुशल घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले विस्तृत रथ पर हमें बैठाओ। तुम हमारे लिए भांति भांति के अन्नों में से उत्तम अन्न दो। हे धन स्वामी इंद्र, धन के विषय में कोई भी हमसे आगे ना निकल सके।
हे इंद्र, मुझे सुखी बनाओ, मेरे दीर्घ जीवन की रक्षा करो एवं मेरी बुद्धि को तलवार की धार के समान तेज बनाओ। तुम्हें अपना बनाने के लिए मैं जो कुछ कह रहा हूं उसे समझो एवं मुझे दैवरूपी रक्षकों से युक्त करो। मैं शत्रु से रक्षा करने वाले तथा अभिलाषा पूरक इंद्र को बुलाता हूं। मैं शोभन आवाहन करने वाले एवं शूर इंद्र को बुलाता हूं। मैं सर्व कार्य समर्थ एवं बहुतों द्वारा बुलाए गए इंद्र को पुनः बुलाता हूं। धन स्वामी इंद्र मुझे कल्याण दे। भली भांति रक्षा करने वाले एवं धन स्वामी इंद्र अपने रक्षा साधनों से मुझे सुखदाता हूं। सब कुछ जानने वाले इंद्र हमारे शत्रुओं को मारे एवं हमें अभय बनावे। हम इंद्र की कृपा से शोभन वीरों के स्वामी बने। हम यज्ञ पात्र इंद्र की शोभन अनुग्रह बुद्धि एवं कल्याणकारी मित्रता भाव के पात्र बने। शोभन, रक्षक और धनवान इंद्र द्वेष करने वालों को हमसे दूर करें। हे इंद्र, जड़ समूह जिस प्रकार निचले स्थान की ओर बहता है, उसी प्रकार स्तोताओं की स्तुतियां सोमरूप स्तोत्र विशाल धन व विस्तृत सोमरस तुम्हारे पास जाते हैं। वज्रधारी इंद्र, तुम सोमरस में गौरस एवं जल भरे प्रकार मिलाते हो। कौन इंद्र की स्तुति कर सकता है? कौन इन्हें प्रसन्न कर सकता है? एवं कौन इनका यज्ञ कर सकता है? इंद्र अपने को सदा उग्र जानते हैं। इंद्र मार्ग में आगे पीछे पड़ने वाले पैरों के समान स्तोता को अपनी बुद्धि द्वारा कभी अपने आगे और कभी अपने पीछे रखते हैं। इंद्र प्रबल शत्रु का दमन करते हुए एवं स्तोताओं के लिए बारंबार स्थान बदलते हुए वीर के रूप में प्रसिद्ध होते हैं। सोमरस ना निचोड़ने वाले उन्नत लोगों के द्वेषी तथा दिव्य पार्थिव दोनों संपत्तियों के स्वामी इंद्र अपने सेवकों को रक्षा के लिए बार बार बुलाते हैं। इंद्र प्राचीन यज्ञकर्ताओं की मित्रता त्याग देते हैं एवं उनकी हिंसा करते हुए साधारण यज्ञकर्ताओं के मित्र बनते हैं। इंद्र परिचर्या रहित प्रजाओं को छोड़कर स्तोताओं के साथ अनेक वर्षों तक रहा करते हैं। इंद्र देवों के प्रतिनिधि बनकर भिन्न भिन्न देवों का रूप धारण करते हैं। इनका एक रूप अन्य देवों के दर्शन के लिए होता है। इंद्र माया द्वारा अनेक रूप बनाकर यजमानों के सामने आते हैं। इंद्र के रथ में एक हजार घोड़े जोड़े जाते हैं।
इंद्र अपने रथ में घोड़े जोड़ते हुए तीनों लोकों में अनेक जगह शोभा पाते हैं। इंद्र के अतिरिक्त ऐसा कौन है जो स्तोताओं के बीच जाकर इनके शत्रुओं के पास खड़ा रह सके? हे देवों, हम घूमते घूमते गौ संचार रहित स्थान में आ गए हैं। यहाँ की विस्तृत धरती दस्युजनों को आनंद देती है। हे बृहस्पति, तुम गायों को खोजने में हमें प्रेरणा दो। हे इंद्र, इस प्रकार दुख अनुभव करते हुए स्तोताओं को मार्ग बताओ। इंद्र आकाश के एक भाग से सूर्य रूप में प्रकट होकर बाद वाला आधा भाग प्रकाशित करने के लिए प्रतिदिन समान रूप वाली काली रात को समाप्त करते हैं। वर्षा करने वाले इंद्र ने उद्वज्र नामक स्थान में धन चाहने वाले दासों, शंबर एवं वर्ची को मारा था। हे इंद्र, प्रस्तोक ने तुम्हारे स्तोताओं अर्थात हमें दस घोड़े और सोने से भरे दस कोष दिए थे। अतिथिग ने शंबर को जीतकर जो धन पाया था वही हमने दिवोदास से ग्रहण किया था। मैंने दिवोदास से दस घोड़े, सोने के दस कोष, दस प्रकार के भोजन, वस्त्र एवं सोने के दस पिंड प्राप्त किए थे। अश्वत्थ ने वायु को घोड़ों सहित दस रथ एवं अथर्व गोत्र वाले ऋषियों को सौ गायें दी थी। सबकी भलाई के लिए महान धन धारण करने वाले भरद्वाज गोत्री ऋषियों की सृंजय पुत्र पुस्तोक ने पूजा की थी। हे काष्ठ द्वारा निर्मित रथ, तुम दृढ़ अवयवों वाले बनो। तुम हमारे मित्र उन्नतिकारक एवं शोभन वीरों से युक्त बनो। तुम गौचर्म से बंधे हो, हमें दृढ़ बनाओ। तुम्हारा भरोसा करने वाले रथी वीर शत्रु को जीते। हे अधर्व्युगण, स्वर्ग एवं धरती पर सार रूप अंश से बने हुए वनस्पति के दृढ़ अंश से निर्मित, जल की गति से युक्त गायों के चमड़े से ढके हुए एवं इंद्र के वज्र के समान रथ को लक्ष्य करके यज्ञ करो। हे दिव्य रथ, तुम इंद्र के वज्र मरुतों के आगे चलने वाले मित्र की गर्भ एवं वरुण की नाभि हो। इस यज्ञ में तुम यज्ञ क्रिया देखते हुए हव्य स्वीकार करो। हे दुदुम्भी, धरती और आकाश को शब्द पूर्ण कर दो। चर और अचर प्राणी तुम्हारे शब्द को जान ले। तुम इंद्र तथा अन्य देवों के साथ मिलकर हमारे शत्रुओं को बहुत दूर भगाओ।
हे दुदुम्भी, हमारे शत्रुओं को रुलाओ एवं हमें ओज तथा बल दो। तुम शत्रुओं को बाधा पहुंचाते हुए शब्द करो। हमारा दुख जिनके सुख का कारण है, ऐसे लोगों को दूर भगाओ। तुम इंद्र की मुष्टिका हो, तुम हमें दृढ़ता दो। हे इंद्र, शत्रुओं द्वारा रोकी हुई हमारी गायों को ले जाओ। सबको ज्ञान कराने के लिए ये दुदुम्भियां बार बार बज रही हैं। हमारे सैनिक घोड़ों पर चढ़कर घूम रहे हैं। हे इंद्र, हमारे रथ पर बैठे सैनिक जय पावे। सूक्त 48। देवता अग्नि। हे स्तोताओं, तुम सभी यज्ञों में प्रवृत्त अग्नि की स्तोत्रों द्वारा बारंबार प्रशंसा करो। हम मरण रहित जात वेद व मित्र के समान प्रिय अग्नि की बारंबार प्रशंसा करते हैं। हम अपने ऊपर वास्तव में प्रसन्न एवं बलपुत्र अग्नि की प्रशंसा करते हैं। देवों के लिए हव्यवाहन करने वाले अग्नि को हम हव्य देते हैं। अग्नि युद्ध में हमारे रक्षक, उन्नतिकारक एवं हमारे पुत्रों की त्राण करता हूं। हे अभिलाषापूरक, जरा रहित एवं महान अग्नि, तुम दीप्ति से प्रकाशित होते हो। हे तेजस्वी एवं नित्य दीप्ति से दीप्तियुक्त अग्नि, तुम अपने शोभन दीप्तियों द्वारा हमें प्रकाशित करो। हे अग्नि, तुम महान देवों का यज्ञ करने वाले हो, इसलिए हमारे यज्ञ में भी देवों की सतत पूजा करो तथा हमारी रक्षा के लिए देवों को हमारे सामने लाओ। तुम हमें हव्य अन्न दो एवं हमारा दिया हुआ हव्य स्वीकार करो। हे यज्ञ के गर्भ अग्नि, जल, पत्थर एवं अग्नि रूप काष्ठ तुम्हें शक्तिशाली बनाते हैं। तुम मनुष्यों द्वारा बलपूर्वक मथे जाते हो एवं धरती के उच्च स्थान में प्रकट होते हो। जो अग्नि अपने दीप से धरती आकाश को पूर्ण करते हैं, धुएं के साथ आकाश में दौड़ते हैं, वे ही दीप्त संपन्न एवं अभिलाषा पूरक अग्नि काली रातों में अंधकार मिटाते हुए देखे जाते हैं। वे ही अग्नि रात्रि के ऊपर स्थित हैं।
हे यज्ञ के गर्भ अग्नि, जल, पत्थर एवं अग्नि रूप काष्ठ तुम्हें शक्तिशाली बनाते हैं। तुम मनुष्यों द्वारा बलपूर्वक मथे जाते हो एवं धरती के उच्च स्थान में प्रकट होते हो। जो अग्नि अपनी दीप्ति से धरती आकाश को पूर्ण करते हैं, धुएँ के साथ आकाश में दौड़ते हैं, वे ही दीप्ति संपन्न एवं अभिलाषापूरक अग्नि काली रातों में अंधकार मिटाते हुए देखे जाते हैं। वे ही अग्नि रात्रियों के ऊपर स्थित होते हैं। हे अतिशय युवा एवं दीप्तियुक्त अग्निदेव, तुम भरद्वाज द्वारा प्रज्वलित होकर अपनी विशाल किरणों द्वारा हमारे लिए धन दो एवं जलो। हे शुद्ध करने वाले अग्नि, तुम जलो। हे अग्नि, तुम समस्त मानव प्रजाओं के गृहपति हो। हे अतिशय युवा अग्नि, मैं तुम्हें सौ वर्ष तक प्रज्वलित रखूँगा। तुम अपनी सैकड़ों रक्षा साधनों द्वारा मुझे तथा हव्य देने वाले स्तोताओं को पाप से बचाओ। हे विचित्र तथा निवासस्थान देने वाले अग्नि, तुम रक्षा साधनों के साथ धनों को हमारी ओर प्रेरित करो। तुम ही इस धन के नेता हो। हमारी संतान को शीघ्र ही प्रतिष्ठा दिलाओ। हे अग्नि, तुम अपने एकत्रित एवं हिंसा रहित रक्षा साधनों द्वारा हमारे पुत्र पौत्रों का पालन करो। देवों का क्रोध हमारे पास से हटाओ एवं हमारी मानव बाधा दूर करो। हे मित्रों, तुम नई स्तुतियाँ बोलते हुए दुधारू गाय के पास पहुंचो। उसके दूध पीते बछड़ों को उससे इस प्रकार अलग करो कि उसे हानि ना हो। हे मित्रों, उस गाय के पास जाओ जो सहनशील, स्वाधीन, तेज एवं वेगशाली मरुतों को अमर बनाने के लिए दूध रूपी अन्न देती है एवं सुखकारक वर्षा जलों के साथ आती है। हे मरुतों, तुम भरद्वाज के लिए दो प्रकार के सुख का प्रबंध करो। पर्याप्त दूध देने वाली गाय एवं सबके खाने योग्य अन्न दो। हे मरुतों, मैं धन पाने के लिए तुम्हारी स्तुति करता हूँ। तुम इंद्र के समान शोभन कर्म वाले, वरुण के समान बुद्धिमान, सूर्य के समान स्तुति पात्र एवं विष्णु के समान धनदाता हो।
मैं शत्रुओं द्वारा अपराजय एवं पोषक मरुद्बल की इसलिए स्तुति करता हूं कि वे मुझे एक साथ ही हजारों प्रकार की संपत्तियां दें। मरुदगण छिपा हुआ धन हमारे लिए प्रकट करें एवं हमें धन का ज्ञान करावें। हे पुषा, तुम जल्दी से मेरे पास आओ। हे दीप्ति संपन्न, मैं तुम्हारे कान के समीप स्तुति करता हूं। तुम आक्रमण करने वाले शत्रुओं को भगाओ। हे पूषा, तुम काकों का भरण करने वाले वृक्षों को नष्ट मत करो, अपितु मेरी निंदा करने वालों को तुरंत मिटाओ। जैसे बहेलिया चिड़ियों को फंसाने के लिए जाल फैलाता है, उसी प्रकार कोई शत्रु मुझे न बांध सके। हे पूषा, तुम्हारी मित्रता दही से भरे हुए एवं छिद्र रहित चर्म पात्र के समान बाधा रहित हो। हे पूषा, तुम धन के द्वारा मनुष्यों से ऊंचे एवं देवों के समान हो। युद्धों में हमारी ओर कृपा दृष्टि रखना। प्राचीन काल के समान ही तुम इस समय हमारी रक्षा करना। हे कंपाने वालों एवं यज्ञ पात्र मरुतों, तुम्हारी जो सत्यरूपी एवं धन की प्रेरणा देने वाली वाणी यजमानों को मनचाहा धन देती है, वही वाणी हमारी मार्गदर्शिका बने। जिन मरुतों के असीमित कार्य सूर्य के समान आकाश में विस्तृत हो जाते हैं, वे दीप्त यज्ञ के योग्य एवं शत्रुनाशक बल धारण करते हैं। उनका शत्रुनाशक बल सबसे उत्तम है। एक बार स्वर्ग उत्पन्न हुआ, एक ही बार धरती बनी। मरुतों की माता पृश्नि से एक बार दूध काढ़ा गया, इसके बाद कुछ भी उत्पन्न नहीं हुआ। सूक्त 49। देवता विश्वदेव। मैं नई स्तुतियों द्वारा शोभन कर्म वाले देवों की प्रशंसा करता हूं। मैं स्तोताओं के सुख की अभिलाषा करने वाले मित्र व वरुण की स्तुति करता हूं। शोभन बल संपन्न मित्र वरुण एवं अग्नि यहां आवे और मेरी स्तुतियां सुने। मैं समस्त प्रजाओं के यज्ञों में स्तुति के योग्य दर्प रहित कर्म वाले स्वर्ग एवं धरती के स्वामी, स्वर्ग एवं शक्ति के पुत्र व यज्ञ के केतु अग्नि का यज्ञ करने के लिए यजमान की प्रेरणा देता हूं। चमकते हुए सूर्य की रात दिन रूपी दो विपरीत रूप वाली कन्याएं हैं।
उनमें एक तारों से सुशोभित है और दूसरी सूर्य से। एक दूसरी का विरोध करके घूमती हुई एवं पवित्र करने वाली रात दिन की जोड़ी हमारी स्तुतियां सुनकर प्रसन्न हो। हमारी महान स्तुति महान धन के स्वामी, सबके आदरणीय एवं अपने रथ को पूर्ण करने वाले वायु के सामने उपस्थित हो। हे अतिशय यज्ञ पात्र, दीप्ति संपन्न रथ वाले, रथ में जुते हुए घोड़ों को वश में रखने वाले एवं दूरदर्शी वायु, तुम मेधावी स्तोता की धन से पूजा करो। अश्वनी कुमारों का वह रथ मेरे शरीर को अपने तेज से ढक ले, जो विशेष तेजस्वी है एवं सोचने मात्र से जिसमें घोड़े जुड़ जाते हैं। हे नेता अश्विनी कुमारों, उसी रथ के द्वारा तुम स्तोता उसके पुत्र पौत्रों की अभिलाषा पूर्ण करने जाओ। हे वर्षाकारक पर्जन्य एवं वायु, आकाश से प्राप्त करने योग्य एवं पूरक जल बरसाओ। हे स्तोत्र सुनने वाले एवं मेधावी मरुतों, तुम जिसके स्तोत्र सुनकर प्रसन्न बनो उसको धन संपन्न करना। पवित्र बनाने वाली, विचित्र रूप वाली, विचित्र गति वाली एवं वीर पत्नी सरस्वती हमारे यज्ञ रूप कर्म को पूरा करे। वह देव पत्नियों के साथ प्रसन्न होकर स्तोता को दोष रहित तथा ठंड एवं हवा की गति से रहित घर एवं सुख दे। अभिलषित फल पाकर वश में होने वाला स्तोता सभी मार्गों के स्वामी एवं पूजनीय सूर्य के सामने स्तुति सहित उपस्थित हूं। पुषा हमें सोने के सींग वाली गाय दे एवं हमारे सभी कामों को पूरा करे। देवों को बुलाने वाले एवं दीप्ति संपन्न अग्नि सबके प्रथम विभाग करता, प्रसिद्धि एवं अन्न धारण करने वाले, सुंदर हाथों वाले, दानशील, शोभन बाहों वाले, भासमान, गृहस्थों द्वारा यजनीय एवं सुखपूर्वक बुलाने योग्य त्वष्टा का यज्ञ करें। हे स्तोता, इन स्तोत्रों द्वारा रात दिन लोकपालक रुद्र की वृद्धि करो। हम बुद्धिमान रुद्र द्वारा प्रेरित होकर महान दर्शनीय, जरा रहित एवं शोभन सुख वाले रुद्र का हवन समृद्धि के साथ करें। हे अतिशय युवा, ज्ञान संपन्न एवं यज्ञ पात्र मरुतो, तुम यजमान की सुंदर स्तुति के समीप आओ। हे नेताओं, तुम इस प्रकार वृद्धि पाकर एवं गतिशील किरणों के समान व्याप्त होकर विलक्षण वृक्षों वाले स्थान को वर्षा द्वारा सींचो।
हे स्तोता, अतिशय वीर, शक्तिशाली एवं गतिशील मरुतों के लिए इस प्रकार स्तुति करो जिस प्रकार गवाला पशुओं को हाँकता है। आकाश में जिस प्रकार तारे होते हैं उसी प्रकार मरुदगण बुद्धिमान स्तोता की सुनने योग्य स्तुतियों को अपने शरीर पर धारण करे। हे स्तोता, जिन विष्णु ने कष्ट में पड़े मनु के कल्याण के निमित्त तीनों लोकों को तीन चरणों के द्वारा नाप लिया था, वह ही तुम्हारी यज्ञशाला में दिव्य स्थान में निवास करे एवं हम पुत्र पौत्रों सहित धन से प्रसन्न हों। हमारी स्तुतियां सुनकर प्रातः जागने वाले अग्नि, पर्वत एवं सविता हमें जल के साथ अन्न दे। विश्वदेव औषधियों के साथ हमें अन्न दे। अधिक बुद्धि वाले भग नामक देव हमें धन की प्रेरणा दे। हे विश्वदेव, तुम हमें रथयुक्त अनेक प्रजाओं को पूर्ण करने वाला अनेक पुत्रों सहित क्षय रहित एवं महान यज्ञ का साधन धन, अन्न एवं घर दो। इसके द्वारा हम देव यज्ञ न करने वाले शत्रुओं को पराजित करें एवं देव यज्ञ करने वालों को सहारा दें। सूक्त 50। देवता विश्वदेव। हे देवों, मैं सुख पाने की इच्छा से स्तुतियों के द्वारा आदित्य, वरुण, मित्र, अग्नि, शत्रुहंता एवं सेवा योग्य अर्यमा, सविता, भग एवं रक्षा करने वाले सभी देवों को बुलाता हूं। हे शोभन दीप्ति वाले सूर्य, दक्ष से उत्पन्न एवं सुंदर प्रकाश वाले देवों को हमारे अनुकूल बनाओ। वे देव दो जन्म वाले यज्ञ को प्रेम करने वाले, सत्य बोलने वाले, धन संपन्न, यज्ञ के पात्र एवं अग्निजीव हैं। हे स्वर्ग और धरती, तुम हमें अधिक बल दो। हे स्वर्ग एवं धरती, हमारे उत्तम सुख के लिए हमें बड़ा घर दो। ऐसा प्रयत्न करो जिससे हमारे पास विशाल संपत्ति हो। हे धारणशील धरती, स्वर्ग, हमें पापरहित बनाने के लिए घर दो। हे निवासस्थान देने वाले एवं पराजित न होने वाले रुद्रपुत्र मरुदगण, इस समय बुलाने पर तुम हमारे पास आओ। वे युद्ध में महान सुख देने वाले, इस कारण हम उन्हें बुलाते हैं।
प्रकाश युक्त स्वर्ग एवं धरती जिन मरुतों के साथ संयुक्त है, स्तोताओं को धन संपन्न करने वाले पूषा जिनकी सेवा करते हैं, ऐसे मरुदगण हमारी पुकार सुनकर जब आते हैं, उस समय विस्तृत मार्ग में पड़ने वाले प्राणी कांप उठते हैं। हे स्तोता, नवीन स्तुतियों द्वारा स्तुति योग्य एवं वीर इंद्र की स्तुति करो। इंद्र इस प्रकार बुलाए जाते हुए हमारी पुकार सुने एवं हमें अधिक धन दे। हे मनुष्य, हितकारी जल, हमारे पुत्र एवं पौत्रों को कष्टनाशक एवं सुख साधन अन्न दो। तुम चर एवं अचर प्राणियों को उत्पन्न करने वाले एवं माता से भी बढ़कर चिकित्सा करता हो। रक्षा करने वाले हाथ में सोना लिए हुए एवं यज्ञ पात्र सविता हमारे यज्ञ में भली भांति आवे। वे हव्यदाता यजमान को उषा के समान उज्जवल धन देते हैं। हे शक्तिपुत्र अग्नि, आज देवों को इस यज्ञ में बार बार बुलाओ। मैं तुम्हारे धनदान में सदा वर्तमान रहूं। हे अग्नि, मैं तुम्हारी रक्षा के कारण शोभन पुत्र पौत्रों वाला बनूं। हे विद्वान अश्विनी कुमार, तुम सेवा से युक्त मेरे स्तोत्रों के समीप आवो एवं अत्रि के समान हमें भी अंधकार से छुड़ाओ। हे नेता, हमें सुख देने वाले युद्ध से बचाओ। हे देवों, हमें दीप्ति संपन्न, बलयुक्त एवं संतान सहित तथा बहुतों के द्वारा प्रशंसा के योग्य धन दो। स्वर्ग में रहने वाले, धरती पर रहने वाले, गाय से उत्पन्न एवं जल से उत्पन्न देवगण हमारी इच्छा पूरी करें। वर्षा करने वाले रुद्र, सरस्वती, विष्णु, वायु, ऋभुक्षा, बाज और विधाता देव परस्पर प्रेम रखते हुए हमें सुखी करें। पर्जन्य एवं वायु हमारे अन्न को बढ़ावे। प्रसिद्ध सविता देव, भग, जल के पौत्र एवं दान देने वाले अग्नि हमारी रक्षा करें। देवों एवं देवपत्नियों के साथ प्रसन्न त्वष्टा देवों के साथ प्रसन्न स्वर्ग एवं सागरों के साथ प्रसन्न धरती हमारी रक्षा करे। अहिर्बुद्धन्य अजेक पात पृथ्वी एवं समुद्र हमारी स्तुतियां सुने। यज्ञ को बढ़ाने वाले बुलाए हुए एवं स्तुति किए हुए मंत्रों के विषय तथा मेधावी ऋषियों के द्वारा प्रशंसित विश्वदेव हमारी रक्षा करें।
मेरे पुत्र अर्थात भरद्वाज गोत्रीय ऋषि पूजा योग्य मंत्रों के द्वारा देवों की स्तुति करते हैं। हे यज्ञ पात्र देवों, तुम हव्य द्वारा आहूत निवास स्थान देने वाले अपराजय एवं देव पत्नियों के साथ पूजे जाते हो। आप सभी को कोटि कोटि साधुवाद। आपने इन वीडियोस को इतना प्रेम दिया।